इतना सब कुछ हो जाने के बाद आखिर सपना को एहसास हुआ और ससुराल पहुँच ही गई। क्या सपना अपने ससुराल पहुँच के सही की या गलत? नमस्कार दोस्तों, मैं Madhulika आप सबका स्वागत करती हूँ आपके अपने YouTube channel जिसका नाम है Madhulika यूपी rbl. मैं हूँ Madhulika. तो दोस्तों, जैसे कि आपको मालूम है, आज इस वीडियो में बहुत कुछ मैं बताने वाली हूँ। आप लोगों से रिक्वेस्ट है, एक छोटी सी वीडियो को फुल वॉच कीजिएगा और चैनल में पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिए, क्योंकि मैं इसी तरह की वीडियो लाती हूँ। ट्रेंडिंग टॉपिक पे अपनी, अपना विचार, अपना पॉइंट ऑफ व्यू रखती हूँ अपने हिसाब से, और आप लोग भी रख सकते हैं। कमेंट सेक्शन में आप लोग हमें कमेंट करके बता सकते हैं। तो वीडियो को आगे बढ़ाती हूँ और बस यही छोटी रिक्वेस्ट है, वीडियो को ज़रूर से ज़रूर लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कीजिएगा। तो आपको मालूम है जैसे कि सपना आ, सपना जो है इस टाइम पे, सपना ने वीडियो, पहला क्वेश्चन सबका उठता है, सपना ने होम टूर का वीडियो प्राइवेट या फिर डिलीट क्यों किया? शायद डिलीट किया क्योंकि वो वीडियो जो है मिलियंस में गया था। उसके बाद सपना को ऐसा क्या आ गया कि वो वीडियो डिलीट करना पड़े, इस करना पड़ा, इस पे भी मैं बात करूंगी और पहले बात करती हूँ कुछ और। तो दोस्तों, जैसे कि आपको मालूम है, सपना जी, सपना अपनी लाइफ में आगे बढ़ने की कोशिश कर रहे हैं, मगर कुछ गिने चुने बस दो चार लोग, कहते नहीं, दो चार लोग, चुनिंदा लोग, गिने चुने जो कि उसको हैट फैलाते हैं, उसके गेम जाके गलत सलत कमेंट देते हैं, करते हैं और उसको गलत मैसेज जाता है। दोस्तों, सपना दिखाती है, सपना कोशिश कर रही है कि मैं आगे बढ़ूं, वो चाहती है कि मैं आगे बढ़ूं और आगे कुछ करूं। और रही बात ससुराल की, तो ससुराल भी क्यों गई? क्योंकि सुनने को आ रहा कि उसकी सासू माँ की तबीयत खराब थी, आनंद फानंद ससुराल गई। तो ससुराल जाके हुआ क्या है ये भी बताती हूँ। तो दोस्तों, जैसे कि आपको पता है, पहले जब लाखन जी की लखन जी की फैमिली आई थी सपना को सपोर्ट करने के लिए, तो लोगों के पेट में दर्द हो रहा था, बहुत तेजी से लोगों के पेट में दर्द हो रहा था कि सपना को लखन जी क्यों सपोर्ट कर रहे हैं, क्यों लखन सपोर्ट कर रहे हैं, लखन और नीतू सपना का सपोर्ट क्यों कर रहे हैं। अब जैसे पता है कि सपना जो है ग्वालियर में है, ग्वालियर में उसने घर लिया है और पूरा वीडियो उसने डाला था, ग्वालियर का मतलब होम टूर करवाया था, मगर वो वीडियो डिलीट कर दी है।
अब किस रीजन से डिलीट हुआ ये भी बात करती हूँ। तो सपना हाँ सपना की जो दोस्त है सीवी सीवी की फैमिली जो है सपना को बहुत सपोर्ट कर रही है। जैसे कि सपना जब गई थी ससुराल छोड़ के तो सीवी के यहाँ दो तीन दिन थी और वहीं पे रेंट में कमरा ढूँढने में उन लोगों को बहुत टाइम मिला। अपार्टमेंट ढूँढने में दो से तीन दिन लग गए और सारा सामान छोटी छोटी चीज़ों का ख्याल रखे हैं उनके घर वाले, सीवी के घर वाले। तो सपना ने कहा है कि सीवी के घर वाले बहुत ही केयरफुल हैं, वो बहुत ज़्यादा केयर करते हैं हमारा बच्ची का और सीवी जो है बहुत किस्मत वाली है जो उसे ऐसी फैमिली मिली है। ये सपना के वक्तव्य हैं सीवी के लिए। तो दोस्तों, जैसे कि आपको पता है, सपना और सीवी इस टाइम गए और शायद पहुँच भी गए होंगे या वापसी हो रही होगी। वो लोग गए हैं खाटू श्याम। खाटू श्याम के दर्शन करने। सपना ने अपने ब्लॉग में बताया था कि मुझे खाटू श्याम के दर्शन करने हैं और मेरा ड्रीम है खाटू श्याम के दर्शन करने। तो कुछ लोगों के कमेंट इतने भर भर के आए कि तुम दर्शन करने गई हो और बता रहे मेरा ड्रीम है। कभी तो तुमने नहीं बताया कि मेरा ड्रीम है खाटू श्याम के दर्शन करने के लिए, इसीलिए तो तुम ससुराल से चली आई हो, ससुराल से अलग हुई हो सास ससुर से, क्योंकि तुम्हें चाहिए थी आजादी, तुम्हें है घूमना जो कि वहां मिल नहीं रहा था, और इसीलिए वो घर छोड़ दी हो कि अब यहाँ खुले माहौल में रहना है, माहौल का नाटक की हो और तुम खुद घर पे झगड़ा की हो। उनके जो बेटा इस दुनिया में नहीं था उस बेटे की रिकॉर्डिंग सुनवा के तुम खुद, मतलब कहते नहीं गड़े मुर्दे, जब कोई चीज गड़ जाती, भूल जाती, उसको तुम खुद दुनिया के सामने लाके पेश की हो कि सब लोग मुझे समझे कि मैं सही हूँ और मेरे सास ससुर को गलत समझे। ऐसे लोगों के कमेंट थे। तो दोस्तों, पहले तो मैं ये बता दूं कि खाटू श्याम के दर्शन करना कौन नहीं चाहेगा कि हम खाटू श्याम के यहाँ जाएं, खाटू श्याम के दर्शन करें। बहुत सौभाग्य से ही ये दर्शन मिलते हैं और ये उनको ही मिलते हैं जिनको खाटू श्याम बाबा बुलाते हैं। तो कहते हैं जिनको जहाँ जाना होता जिस टाइम पे, वो वहाँ उस टाइम पहुंच ही जाता है। कैसे पहुंचता है ये सब खाटू श्याम जी की कृपा होती है, क्योंकि रास्ते खुलते जाते। पहले हम लोग सोचते मुझे जाना, मुझे जाना, मुझे जाना, मगर नहीं जाने को मिलता। मगर कहते हैं रास्ते जो हैं खुलते रहते हैं, रास्ते खुल जाते हैं खाटू श्याम के दर्शन करने के लिए। तो सपना गई तो बहुत अच्छी बात है कि सपना वहां गई है।
और दोस्तों, दूसरी बात, ये भी बात मुझे पता चली। और दूसरी बात दोस्तों, लोगों का कहना है और हाँ और दूसरी बात ये है, जो सपना की मम्मी है, वो गई हैं अपने गांव गई हैं, यानी सपना के मायके गई हैं और इस समय सपना की भाभी नीतू आई हैं वहाँ पे केयर करने के लिए सपना के लिए और सपना गई हैं खाटू श्याम जी के दर्शन शिवी की फैमिली के साथ। और दोस्तों, लोगों का कहना है, ये भी मुझे पता चला है कि सपना जो है अपने ससुराल गई। अपने ससुराल गई और सपना की सास की तबीयत खराब है। अब वहाँ क्या मुंह उठा के गई, क्या वहाँ पे अपने सास ससुर को या सास को देखने गई है इस दुनिया में या नहीं, या फिर मनी लेने गई, उनको तो बंटवारा बंटवारा ही लगा था। तो दोस्तों, रही बात इस बात की, तो ये बात भी मुझे सोशल मीडिया से ही पता चली है, क्योंकि एक लोग का मैंने वीडियो देखा, उन्होंने बताया कि सपना अपनी ससुराल गई हैं और इतना गंदा बोली, इतना गंदा बोली, अरे क्या सोच के तुम बोलती हो, कम से कम एक औरत होने का फर्ज निभाओ और एक औरत का मान सम्मान का, एक औरत ही औरत की दुश्मन बनी है तो बाकी लोगों का तो क्या, बाकी लोग तो होंगे ही ऐसे। तो दोस्तों, आपको पता है खाटू श्याम के वो दर्शन करने गई और कुछ लोग वीडियो बना बना के डाल रहे हैं कि सपना जो है उसे आज़ादी चाहिए था, वो आज़ादी उसको ससुराल में मिल नहीं रही थी, इसीलिए अपने सास ससुर से झगड़ा की और वहां से निकल आई है, वहां से निकली है। और सपना जो है सिर्फ और सिर्फ पैसों के लिए मरती है। सपना नाटक करती है कि उसके पास कुछ नहीं, मगर सपना के पास बहुत कुछ है। बेचारी होने का नाटक करती है। वो चैनल दो दो नहीं तीन तीन चैनल, द रॉट वाला और एक शॉर्ट snappygirl शॉर्ट और snappygirl, तीन चैनल से वो महीने का दस लाख रुपए कमाती है, मगर दिखाती है कि उसके पास कुछ नहीं, वो गरीब है, गरीब है। तो दोस्तों, ऐसे एक लोगों ने वीडियो बनाए थे, मुझे समझ में ये नहीं आता कहाँ से आते हैं ऐसे लोग जो दूसरे के प्रति इतना गलत, इतना निगेटिव फैलाते हैं। क्या मिलेगा इससे? अगर कोई दुखी रहेगा, कोई वैसे रहेगा तो क्या मिलेगा? सपना अपनी नॉर्मल वीडियो लेके आना चाहती, नॉर्मल ब्लॉग लेके आती है, लोगों को पसंद कम आता है, तभी सपना के मतलब सपना के ऊपर ऑब्जेक्शन लोग उठाते हैं। हाँ इसको तो घूमना था, इसको तो ये चाहिए था, इसको वो चाहिए था, ससुराल में ये सब मिल नहीं रहा था, इसीलिए ये फड़फड़ा के वहाँ से भागी है और और लगाई है अपने सास ससुर के ऊपर कि मेरी सास ऐसी है, मेरे ससुर ऐसे हैं, ये इतने गंदे हैं और ये मुझे मरवाती रहती थी, मुझे खड़ी होके एक बार भी ये नहीं सोचती थी कि ये भी किसी की बेटी है, मगर बेटी कहाँ सोचेंगी, क्योंकि मेरे सास की एक भी बेटी नहीं, सिर्फ दो ही लड़के थे, एक सूरज जी, दूसरा राजवीर जी। तो दोस्तों आप लोगों को क्या लगता है? और दोस्तों ये बात गलत है, सपना अपने ससुराल नहीं गई और ना ही उनकी सास की तबीयत खराब। ये एक मैडम जी ने वीडियो बनाया, मैडम जी से एक यही रिक्वेस्ट, जब आपको कुछ पता नहीं रहता है या तो सामने वाला का पूरा वीडियो देखो, उसके बारे में तब बताओ, या जब आपको नहीं पता रहती तो उसके बारे में बात ही क्यों करती हो, क्यों किसी के मतलब ससुराल गई, ये हुआ, फलान हुआ, ढेमाक हुआ। थंबनेल में तो लगभग सभी लोग लगाते, मगर आप अपनी वीडियो के अंदर भी बोली हो और आपको खुद पता है, आपने बोला, आपको पता है कि आपने गलती की, ये वीडियो इतनी तेज़ी से वायरल हुआ था और आप तक ज़रूर पहुंचा होगा। तो दोस्तों आप लोगों की क्या राय है कमेंट करके ज़रूर बताएगा। और सपना को बदनाम करने के लिए कितने सारे लोग लगे हैं, मगर कहते हैं जिसका कोई नहीं होता उसका ऊपर वाला होता है। तो सपना को कोई बाल बाका नहीं कर सकता, ऊपर वाले उसके साथ।